नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति, राजनीति बहुत स्पष्ट संकेत दे रही है कि दुनिया एक ध्रुवीय तो नहीं है, संघर्ष जारी है, लेकिन साथ ही साथ यह भी दिखाई दे रहा है कि बहुत तेजी से कुछ हिस्सों में, कुछ देशों में दक्षिण पंथ, अति दक्षिण पंथ बढ़ रहा है, उसका फैलाव हो रहा है, यानी नफरत आधारित राजनीति का, पॉलिटिकल पार्टीज का दबदबा बढ़ा है। इसी क्रम में हम देख सकते हैं कि जो इज़राइल में चुनाव हुए, जिस तरह से नेतन्याहू वापस आए हैं और उन्होंने जिस पार्टी का सपोर्ट लिया है, वह किस तरह से गैर यहूदियों के खिलाफ नफरत से भरी हुई है। पहली खबर हमारी यह रहेगी, इस पे हम चर्चा करेंगे। और दूसरी खबर जो बहुत ही दिलचस्प है, दिलचस्प इस मायने में कि खबर क्या घटित हो रही है और खबर क्या प्रसारित प्रचारित की जा रही है, इसका ताजा एग्जाम्पल, ताजा उदाहरण है चीन और जर्मनी के नेताओं की मुलाकात। 4 नवंबर को यह मुलाकात होती है और आप देखिए कि यहां पर बात होती है यूरेशिया की, Belt and Road Initiative की, यानी बिजनेस बढ़ाने की बात होती है, बात होती है कि अमन कैसे कायम किया जाए, और मीडिया में बताया यह जाता है कि यह मुलाकात दरअसल रूस के खिलाफ है, न्यूक्लियर बम के इस्तेमाल की बात होती है कि उसे रोका जाए, लेकिन यहां लोग यह नहीं बताते हैं कि यह दरअसल NATO और रूस के बीच जो संघर्ष चला है वहां पर अमन की बात कैसे हो, इस घड़ी में, इस दिशा में दोनों देश कैसे आगे बढ़ते हैं। आइए इस पे बात करते हैं Prabir Purkayastha से। सबसे पहले प्रबीर, आज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि इज़राइल में जो परिणाम आए हैं और जिस तरह से अंततः नेतन्याहू को बहुमत मिला है गठबंधन के साथ, और ये दिखाई दे रहा है कि जो गठबंधन में ताकतें आई हैं वो एक्सट्रीम राइट विंग हैं, तो ये जो पूरा का पूरा डेवलपमेंट है कि तीन चार बार चुनाव होते हैं और उसके बाद जिस तरह से डेवलपमेंट है उसमें लग रहा है कि और ज़्यादा फ़िलिस्तीन के खिलाफ मूव जो है इज़राइल में बढ़ा है।
इसमें कोई दो राय नहीं कि ये जीत इज़राइल में जो सबसे राइट विंग फोर्सेस है जूस के अंदर, यहूदियों के अंदर, उनकी जीत है, बड़े पैमाने पे जीत है कि उनको चौदह सीट लगभग मिली है और उसके बिना नेतन्याहू की सरकार चल नहीं सकता। तो इसमें इसका मतलब ये है कि इसका इस इलेक्शन के बाद इस जो गवर्नमेंट सरकार होगी उसकी बागडोर इनके हाथ पे पहुंच जाएगी, किसी भी वक्त नेतन्याहू को गिरा सकते हैं। और नेतन्याहू क्योंकि उनके खिलाफ केसेस है और भी चीज़ें हैं, तो इसीलिए इस वक्त इनके शरणार्थी हैं एक तरह से। तो ये तो एक पहलू इसका ये रहा है। दूसरी बात जो देखने की, देखना चाहिए कि ऐसा नहीं कि लेफ्ट और राइट की पोलराइजेशन या ध्रुवीकरण है, ये नहीं है। राइट या अति राइट, इसकी पोलराइजेशन है।
अति राइट जी
और जो यहूदियों के अंदर भी जो वामपंथी ताकत लोग कहते थे, लेबर पार्टी वगैरह वगैरह, ये भी बहुत कमज़ोर होते होते करीब करीब गायब ही हो गए।
गायब ही हो गए, इस बार तो कोई सीट नहीं है।
तो इसमें जो सीट है अभी भी, जो मेरे ख्याल से दस अरब पार्टियों को जो जॉइंट अरब लिस्ट कहते हैं उनकी सीट है, तो उनकी वॉइस कुछ हद तक रहेगी। पर इसके साथ साथ जो और पार्टियां हैं जो जॉइंट लिस्ट में पार्टिसिपेट नहीं किया या लपीर के साथ गए नहीं, ऐसे जो पार्टियां हैं वो सब ख़त्म हो गए, क्योंकि साढ़े तीन परसेंट उनको वोट नहीं मिलता तो कोई सीट नहीं मिलता।
मैं यहाँ आपसे जानना चाहूंगी कि जो एक्सट्रीम राइट विंग, मतलब अति दक्षिणपंथी जो पार्टी है और जिसका जिक्र इन चुनावों में बहुत ज्यादा आया, जिनको लीड कर रहे हैं बेन गवीर, वो दरअसल उनका ओरिजिन क्या है और वो इतने समय तक जिस तरह से उनकी जो ग्रोथ हुई है और इस बार उन्होंने सीधे सीधे बार्गेन किया सत्ता में इज़राइल की, तो उनकी ग्रोथ का मतलब क्या है इज़राइल और फ़िलिस्तीन के लिए?
देखिए, ये फ़िलिस्तीन विरोधी ही सिर्फ नहीं है, इनका ये भी कहना है जूस के बिना और किसी शख्स की यहाँ पर इवन कि आप सिटीजन हो देश की, वो भी नागरिकता की भी आपकी अहमियत नहीं हो सकती।
मतलब इनकी विचारधारा जो है,
इनके विचारधारा सिर्फ इतना ही नहीं कि इनको बहिष्कार किया जाए कि सिर्फ यहूदियों की जगह होगी और West Bank को भी पूरा कब्जा करके वहाँ से भी फ़िलिस्तीनी पॉपुलेशन को वहाँ से निकाल दिया जाए। ये इनका बहुत पुरानी मांगे हैं और इसके लिए उनका तो ये भी कहना है कि जूस नहीं है उनको मारना कोई पाप नहीं है। तो देखिए, ये रिलीजियस राइट विंग फैशिस्ट्स हैं, ये सिर्फ जो है राइट विंग नहीं है, इनका जो विचारधारा है उसको बहुत पहले इनको जूइश एक्सट्रीमिस्ट, फैशिस्ट ये सब संज्ञा दी जाती थी। अब वेस्ट में ये सब संज्ञा इनके इनका देना बंद कर दिया। पर हकीकत तो ये है कि इनमें से ही एक जो बरूच गोल्डस्टीन है, वो डेंटिस्ट थे, उन्होंने उनतीस लोगों को गोली मार के हत्या की थी। तो ये फिलिस्तीनियों की, इनकी और उसकी तस्वीर बेन गवीर की का कमरे में वो प्रोमिनेंट प्लेस पे दिखाया जाता था।
फिलिस्तीनियों की।
तो ये तो उस नस्ल से है जो कि
मतलब जिस जो हत्यारा है उसी को उन्होंने अपनी दीवार पे जगह दे रखी है, यानी कि वही रास्ता दिखा रहे हैं।
जगह और मीर कहाने, जो उनको कहानिस्ट कहा जाता है Israel में, उनका यही था कि जो नॉन यहूदियों को पूरी कोई उसकी अधिकार नहीं होनी चाहिए, उनको निष्कासित करना चाहिए हमारी पुण्य भूमि से। तो ये इनका फिलॉसफी रहा है। तो नेतन्याहू राइट विंग रहे, पर उसको Israel में उसको सेकुलर राइट विंग संज्ञा दी जाती है, जूइश सेकुलर राइट विंग, मतलब फंडामेंटलिस्ट नहीं है। तो ये फंडामेंटलिज्म और फैशिज्म का एक सम्मिश्रण है जो कि ये चौदह सीट लेके आई है बेन गवीर की पार्टी। तो ये Israel के लिए नहीं है सिर्फ नहीं, वेस्ट एशिया के लिए बहुत ही ख़तरनाक पहलू होने वाला है, क्योंकि इससे ईरान के साथ जंग की संभावना बढ़ती है।
जी
इस फ़िलिस्तीनी पॉपुलेशन को वहाँ से कैसे सिटीजनशिप राइट्स उनकी छीनी जा सकती है, इसकी बात कहना करना शुरू कर दिया है। तो ये सब देखते हुए वेस्ट एशिया के लिए बहुत ही बुरी खबर है ये कि ऐसे पार्टियां इस वक्त Israel की सरकार में है।
जी, और आपको लगता है कि क्योंकि हमने पिछले कुछ समय देखा था जब भी चुनाव होते हैं Israel में तो फ़िलिस्तीन पर हमले बढ़ते हैं, बहुत बर्बर और क्रूर हमले बढ़ते हैं ताकि वहां पर वोटों को और सुदृढ़ किया जा सके। जीत के बाद भी इस आशंका को लोग बता रहे हैं कि आशंका और ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि सारा का सारा जो चुनावी मोड़ था वो इसी पर था कि कितना, कौन कितना बड़ा हमला करने का दावा करेगा या कितने बड़े पैमाने पे आ, सफाई की बात होगी।
नहीं, खतरा ज़्यादा इस बात पे है कि पुलिस की जो संगठन है संगठन है वो सब में घुसपैठ अब बहुत बढ़ेगा बेन गवीर जैसे तत्वों का, और उनका कोशिश यही होगा कि इंटीरियर मिनिस्ट्री को कैसे हथियार लिया जा सकता है और उस पर कैसे हमारे लोग घुसाया जा सकता है। पहले मिलिट्री के अंदर घुसाया था, इस वक्त पुलिस इंटीरियर मिनिस्ट्री जिसे कहते हैं, ये टारगेट है। ये दोनों मिलिट्री और पुलिस ये इनके हाथ में चला जाएगा तो Israel का छवि क्या होगा ये आप समझ सकती है। तो ये ये खतरे हैं इस वक्त।
और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इस पे कोई चिंता या तमाम लोग जो बधाई भी दे रहे हैं, महाशक्तियां।
देखिए, वेस्ट में बहुत पहले जायनिस्ट फोर्सेस के सामने हथियार गिर चुके हैं, तो वो तो अरब पॉपुलेशन, पैलेस्टीनियन फिलिस्तीनी पॉपुलेशन को कै, कैसे सिर्फ स्तुति दे सकते हैं वो बात करते हैं और कुछ करते नहीं है। तो इस पर कोई दो राय नहीं है कि ये इन तत्वों की सरकार में पहुंचने पर कोई प्रतिक्रिया मामूली जुबानी कुछ हो सकती है, पर हकीकत में कुछ नहीं होने वाला है।
अब बात चीन की। चीन में एक अहम मुलाकात हुई, दो देशों के मुखिया मिले, Germany और चीन की मुलाकात हुई है। इसकी अहमियत क्या है? इसलिए खास तौर से क्योंकि जो बीसवीं कांग्रेस हुई जिसमें शी जिनपिंग और पावरफुल नेता के तौर पे उभरे हैं, उसके बाद ये पहली मुलाकात इस तरह की है। क्या असर पड़ेगा इसका?
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये मुलाकात इस परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए कि अमेरिका इस वक्त टू फोल्ड युद्ध, दो तरफा युद्ध करना चाहता है, एक रूस के खिलाफ और एक चीन के खिलाफ।
चीन के खिलाफ।
एक पे Ukraine उसका क्या कह सकते उसका युद्ध स्थल है, दूसरा जिसमें Taiwan उसका युद्ध स्थल बन सकता है। ये तो ईस्टर्न कोस्ट जो है चीन की, वो उसकी साउथ China सी वगैरह लेके वो उसकी युद्ध स्थल बन सकता है। इसको अगर आप देखेंगे तो विश्व को देखने का दो नजरिए हैं, एक है अमेरिका का जो इंडो पैसिफिक चीन के बारे में कहता है, और एक NATO जो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशंस है।
ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन
तो मतलब अटलांटिक और पैसिफिक को केंद्र करके कैसा कैसे यूरेशिया को घेरा जा सकता है।
जी।
और दूसरा नजरिया ये है कि यूरेशिया को कैसे उसमें क्या उसके अंदर क्या अंदरूनी क्या व्यापार होगा, क्या संबंध होंगे, ये दूसरा नजरिया है। और जर्मनी में भूलना नहीं चाहिए, ये बहुत पहले जो सोवियत संघ जब था तब से व्यापार हो, गैस तेल की उसकी पाइपलाइन हो, ये बहुत पुरानी विली ब्रांड के वक्त से शुरू हुआ था।
जी।
तो जर्मनी का नज़रिया इस पे ये था कि यूरेशिया एक इकोनॉमिक स्पेस है जिसके अंदर हमारी संबंध होनी चाहिए, और चीन को काट देने की जो बात इस वक्त अमेरिका करना चाहता है, रूस को इससे निकाल देने की जो कोशिश कर रहा है, तो शॉल्स की ये यात्रा ये दर्शाती है कि यूरोप का एक हिस्सा अभी भी यूरेशिया की ओर और एक रुझान रखता है और आर्थिक अर्थनीति, आर्थिक संबंध चीन और जर्मनी के बीच में बरकरार रहे, इसकी भी शायद बातचीत इस दर्शाता है, उसकी भी अहमियत है।
पूरी कोशिश कर रहे हैं। हम्म। एक चीज मैं आपसे यहाँ जानना चाहूंगी कि जिस समय हम बात कर रहे हैं उस समय जर्मनी पर अमेरिका का दबाव भी बहुत तगड़ा है, Ukraine युद्ध और उसके बाद जो पूरे यूरोप में परिस्थितियां आई हैं, और इस मुलाकात में यूरेशिया को लेकर जितनी बातचीत हुई, क्योंकि दोनों ही नेता लगातार यूरेशिया की बात कर रहे थे कि इसको कितना फिजिबल बनाया जाए, तो क्या आपको लगता है कि जर्मनी भी कहीं ना कहीं अमेरिका के प्रेशर से बाहर निकलने की कोशिश के तहत इस मुलाकात को देखा जा सकता है?
मेरे ख्याल से ये क्या कहेंगे, पॉसिबिलिटीज सामने है, संभावना इस वक्त सामने है कि जर्मनी पूरी तरह से अपनी आर्थिक इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता खोना नहीं चाहता है।
संभावना
ये तो ये तो साफ है।
<clears throat> रूस के साथ Ukraine युद्ध को लेके जो बातचीत चल रही है, क्या बीच बचाव हो सकता है नहीं, क्या इस बातचीत चीन और जर्मनी के बीच में हुई है या नहीं, हमको नहीं मालूम। पर इस पे कोई दो राय नहीं है कि Belt and Road Initiative जो चीन से शुरू होता है उसका यूरोपियन एंड पॉइंट जो है डुइसबर्ग है। तो Belt and Road Initiative अगर एशिया को जो यूरेशिया को जोड़ता है, नक्शे में जो दिखाई दे रहा है, यूरेशिया को जो जोड़ता है, इस पे जर्मनी उसका एक अहम हिस्सा है।
हाँ, जो नक्शे में दिखाई दे रहा है, हाँ जी,
और जर्मन अर्थनीति डूब जाएगा अगर रूस का तेल और गैस छोड़ देता है और चीन का मार्केट भी छोड़ देता है और चीन से सामान लेना भी बंद कर देता है। ये दोनों,
तो उसके पास जिंदा रहने की गुंजाइश कम हो जाएगी।
अगर ये दोनों पहलू खत्म हो जाते हैं रूस और चीन को लेके, तो जर्मन इकोनॉमी की हालत एकदम खस्ता हो जाएगा। इसीलिए शॉल्ट्स के साथ ऐसे लोग भी गए हैं, इसके पहले भी जा रहे हैं, जो कि उनके बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो मेरे ख्याल से कुछ हद तक जर्मनी ने अपना झंडा दिखा रहा है कि हमारी भी एक स्वकीय अलग एक हमारा राजनीतिक दृष्टिकोण यूरेशिया को लेके है। हम सिर्फ इंडो पैसिफिक और सिर्फ नॉर्थ अटलांटिक को लेके इसको सीमित नहीं करना चाहते हैं। शायद इसकी इंगित इस मुलाकात से निकल रही है।
जी, अब थोड़ा सा इस पे भी चर्चा हो, क्योंकि जो खबरें हैं, खबरें इस मुलाकात को दिखा रही हैं कि शॉल्ट्स और जी जिनपिंग दोनों जो है रूस पे दबाव बनाने के लिए तैयार हो गए और दोनों ही देशों ने कहा कि न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए और इसमें इस मुलाकात को ही आधार बना के तमाम जगहों पे वेस्ट मीडिया, वेस्टर्न मीडिया हो और बाकी जगहों पे ये खबर ऐसी आ रही है कि ये मुलाकात दरअसल रूस के खिलाफ मुलाकात है और रूस को अब चीन भी सबक सिखाएगा। मतलब ये सब शब्द मैं कह रही हूँ जो कोट अनकोट हैं जो मीडिया में आ रहे हैं कि अब रूस भी जो है, रूस को चीन सबक सिखाने के लिए तैयार हो गया है और वाया मीडिया इस तरह से जर्मनी अमेरिका का रिप्रेजेंटेटिव बन के शी जिनपिंग से उन्होंने मुलाकात की।
देखिए, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके, तीन स्तर पे लड़ाई चल रही है। एक तो Ukraine में जंग जारी है जो फिजिकल जंग है, दूसरा जंग है इकोनॉमिक जंग जिसके ज़रिए उनकी पैसा जब्त कर लिया, 300-400 बिलियन डॉलर्स जो है उनको जब्त कर लिया है यूरोप और अमेरिका ने मिलके। तीसरा जंग चल रहा है मीडिया वॉर। इसमें कोई दो राय नहीं है कि दो और जंग में क्या हो रहा है नहीं, मीडिया वॉर वेस्ट के पक्ष में है क्योंकि उनके पास सोशल मीडिया भी है और न्यूज़ एजेंसी भी है और बड़े जो न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन दुनिया में है उनके पास है। तो इसीलिए खबर क्या आ रही है कि न्यूक्लियर बम के इस्तेमाल करने का खिलाफ दोनों ने घोषणा की।
हम्म।
अरे भाई, न्यूक्लियर बम इस्तेमाल करने का घोषणा किसने की थी जिसके खिलाफ ये ये बातें आई है? तो मैंने हमने पहले भी इसका जिक्र कर चुके बात की कि पुतिन का जो स्टेटमेंट था कि रूस की अस्तित्व अगर खतरे में है तो हम कोई भी अस्त्र इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये तो अमेरिका की न्यूक्लियर पॉस्चर रिव्यू उसके बाद आया है, जिसपे सिर्फ इतना ही नहीं है, उसे एक कदम आगे चल के कहा है कि हमारे मित्र देशों का भी अगर कोई आक्रमण होता है इस तरह का, तो हम इस पे न्यूक्लियर कोई भी हथियार इस्तेमाल कर सकते।
जी, पिछली बार भी हम बात किया थे। हम्म।
वही शब्द जो रूस के खिलाफ इतना उन्होंने उछाला है, उससे ज़्यादा आगे बढ़ के उन्होंने कहा है। और Ukraine के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब की जो बात चल रही थी, रूस ने कहा था कि डर्टी बॉम्ब वो इस्तेमाल करने वाले हैं Ukraine, ये हमें बदनाम करने के लिए, तो ये क्या Ukraine के खिलाफ था? तो ये स्टेटमेंट्स को इस तरह से परिप्रेक्ष्य का बाहर ले जाके, संदर्भ के बाहर ले जाके और भी कोई भी चीज़ बात की बतंगड़ बनाए, ये अलग बात है। पर हकीकत ये है कि दो देशों की मुखिया ने जो मिले हैं, इसका क्या असर पड़ेगा अर्थनीतिक स्तर पे, वो तो दिख रहा है कि उसका एक असर पड़ेगा, इंटरेस्ट है वो बढ़ेगा, और Belt and Road Initiative का भी ये, ये बरकरार रहना ये भी होगा।
कि एक बिजनेस इंटरेस्ट है और वो बढ़ेगा। जी
पर इसके साथ साथ क्या राजनीतिक प्रभाव पड़ेगा कि शांति की ओर जा सकते हैं या नहीं Ukraine में? क्या Germany और चीन, हिंदुस्तान भी इस पे बीच बचाव कर सकता है या नहीं? और उसके साथ साथ मिड टर्म इलेक्शन क्योंकि ख़त्म होने वाला है अमेरिका की, इसके बाद क्या पीस की शांति शांति की तरफ Ukraine में कोई पदक्षेप हो सकता है नहीं, ये हमें देखनी पड़ेगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। देश हो या विदेश, देश की खबर हो या अंतर्राष्ट्रीय खबर, मीडिया किस तरह से खबरों के साथ खिलवाड़ करता है, इसके अनगिनत उदाहरण हमारे चारों तरफ फैले हुए हैं। और चीन जर्मनी की बात हो या फिर इज़राइल में जिस तरह से दक्षिणपंथी ताकतों का कब्जा हुआ है, इस पर रिपोर्टिंग का सवाल हो, ये तमाम चीजें मुख्य धारा के कॉरपोरेट मीडिया में, जो इंटरनेशनल मीडिया है, उससे गायब होती हैं। गायब होने की ठोस राजनीतिक वजहें हैं। इसीलिए हम आपसे आग्रह करते हैं, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए Newsclick पड़ताल दुनिया भर की, ताकि सही खबरें आप तक सही ढंग से पहुंचे। शुक्रिया।